शिवरात्रि के बाद ये वीडियो जरूर देखें। दोस्तों, शिवरात्रि खत्म हो चुकी है, आप लोगों ने शिवरात्रि मना ली, भगवान शिव और माता पार्वती के दर्शन भी कर लिए और अपनी अपनी मन्नतें, इच्छाएं भी उनके सामने आप लोगों ने प्रकट कर दी। लेकिन अब क्या क्या आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो गई या नहीं? अगर नहीं हुई है और चाहते हो कि वो आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहो, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल हो सकता है। इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंग का सही क्रम और उनसे जुड़ी हुई कुछ खास बातें जो शायद आप नहीं जानते होंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजा मिश्रा और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करता हूं और आपको बताता हूं कि वो बारह ज्योतिर्लिंग का सही क्रम सही क्रम कौन सा है और उससे जुड़ी हुई खास बातें क्या है। दोस्तों, भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों के दर्शन करने वाला मनुष्य सबसे ज़्यादा भाग्यशाली माना जाता है। ये भी माना जाता है कि इन बारह ज्योतिर्लिंगों में भगवान शिव स्वयं ज्योति रूप में विराजमान आज के डेट में भी हैं। शिव पुराण के या शिव पुराण में सभी बारह ज्योतिर्लिंगों का सही क्रम और उनसे जुड़ी खास जानकारी वर्णित है। आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, सबसे पहली जो है ज्योतिर्लिंग वो है सोमनाथ। गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित सोमनाथ ज्योतिर्लिंग की स्थापना स्वयं चंद्रदेव ने की थी। कहते हैं कि इसे अब तक सत्रह बार नष्ट किया गया है और हर बार इसका पुनर्निर्माण हो गया है, यानी कि आज तक ये नष्ट ही नहीं हो पाई सत्रह बार नष्ट करने के बाद भी, और इसका निर्माण स्वयं भगवान चंद्र ने, चंद्रदेव ने किया। दूसरी जो ज्योतिर्लिंग है वो है मल्लिकार्जुन। आपने नाम सुना होगा, आज मैं आपको क्रम वाइज बता रहा हूँ। मल्लिकार्जुन आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के तट पर श्री शैल पर्वत पर स्थित इस मंदिर का महत्व भगवान शिव के कैलाश पर्वत के समान माना जाता है। कहते हैं कि इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने मात्र से ही सारे पापों से मुक्ति मिल जाती है, सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है।
तीसरा जो है वो है महाकालेश्वर। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग मध्य प्रदेश के उज्जैन में उज्जैन में क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग की विशेषता यह है कि ये ये एकमात्र दक्षिणमुखी ज्योतिर्लिंग है। यहाँ की भस्म आरती, यहाँ की भस्म आरती विश्व भर में प्रसिद्ध है। यानी पूरे विश्व में केवल एक यही ज्योतिर्लिंग है जो दक्षिणमुखी ज्योतिर्लिंग है। चौथा जो है वो है ओंकारेश्वर। मध्य प्रदेश के या मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के किनारे मानधाता पर्वत पर स्थित इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन से पुरुषार्थ जैसे कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन मात्र से, ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन मात्र से आपको धर्म का, अर्थ का, धर्म यानी कि धर्म, अर्थ यानी कि रुपया पैसा, काम और मोक्ष, इन सभी चीज़ों की प्राप्ति होती है। ओंकारेश्वर के बाद है केदारनाथ। केदारनाथ का नाम आपने कई बार सुना होगा, हो सकता है आप में से कुछ लोग गए भी हों। हिमालय की केदारनाथ नामक चोटी पर यह ज्योतिर्लिंग को महिष रूपी यानी भैंसों की आकृति जैसे भगवान शिव की पीठ माना जाता है। महिष रूप शिव के बाकी चार अंग हिमालय के अन्य चार तीर्थों में, हिमालय के अन्य चार तीर्थों में स्थापित माने जाते हैं। केदारनाथ में भगवान शिव का जो ज्योतिर्लिंग है वो महिष रूप में है, यानी भैंस की आकृति में है। और महिष रूप शिव के बाकी चार अंग हिमालय के अन्य चार तीर्थों में स्थापित माना जाता है। केदारनाथ के बाद जो अगला नंबर है, छठा जो नंबर है, वह है भीमा शंकर। भीमा शंकर महाराष्ट्र के पुणे जिले में सह्याद्रि नामक पर्वत पर स्थित भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग को लेकर मान्यता है कि जो पूरी श्रद्धा से इस मंदिर में सुबह सूर्य निकलने के बाद दर्शन करता है, उसे सात जन्मों के पापों से मुक्ति मिल जाती है। कितने? सात जन्मों के पापों से मुक्ति मिल जाती है।
भीमा शंकर के बाद है सातवां जो है वो है विश्वनाथ। विश्वनाथ कहते हैं कि काशी में स्थित यह शिवलिंग प्रलय काल में इस नगर की रक्षा करेगा। प्रलय के समय भी इस शहर में या इस शहर को कोई नुकसान नहीं पहुंच पाएगा। बता, बताया तो ऐसा भी जाता है कि हिमालय को छोड़कर भगवान शिव ने यहीं अपना निवास स्थान बना लिया है। आठवां जो है वो है त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र के नासिक से 30 किलोमीटर पश्चिम में गोदावरी नदी के पास बसे इस ज्योतिर्लिंग में भगवान शिव के साथ भगवान विष्णु और ब्रह्मा की लिंग भी, ब्रह्मा की भी लिंग रूप में स्थापना की गई है। पूरे हिंदुस्तान या पूरे दुनिया में केवल यही एक मंदिर है जहाँ पर मैं शिव के द्वारा विष्णु और ब्रह्मा की भी लिंग रूप में स्थापना की गई है। आठवां के बाद जो नौवां है वो है बैजनाथ। बैजनाथ धाम बिहार के दुमका नामक जनपद में स्थित यह ज्योतिर्लिंग भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से सबसे छोटा शिवलिंग है। यहाँ का शिवलिंग भूमि से मात्र चार अंगुली जितना ऊंचा है, मात्र चार अंगुली जितना ऊंचा है। बैजनाथ धाम के बाद यानी बैजनाथ ज्योतिर्लिंग के बाद जो दसवां है वो है नागेश्वर। नागेश्वर गुजरात के द्वारिकापुरी से सत्रह मील दूर स्थापित इस ज्योतिर्लिंग को लेकर मान्यता है कि यह ज्योतिर्लिंग जमीन से लगभग सात फुट नीचे तक गहरा है, सात फुट नीचे तक गहरा है नागेश्वर। दसवां के बाद जो ग्यारहवां है वो है रामेश्वरम, रामेश्वर ज्योतिर्लिंग। तमिलनाडु राज्य के रामनाथपुरम नामक स्थान पर बसे इस शिवलिंग की स्थापना खुद भगवान राम ने की थी। यहाँ के शिवलिंग पर केवल गंगोत्री या हरिद्वार से लाया गया जल ही चढ़ाया जाता है, ये इसकी खासियत है। और सबसे लास्ट और अंतिम जो है वो है घुसमेश्वर ज्योतिर्लिंग। महाराष्ट्र के बेरुल गांव में बसे इस ज्योतिर्लिंग के पास शिवालय नाम का एक सरोवर है। कहते हैं कि इस सरोवर में शिव ने अपनी भक्त घुष्मा के पुत्र को पुनः जीवन दिया था या जीवित कर दिया था। तो दोस्तों ये थी हमारे पूरे हिंदू धर्म में या पूरे भारतवर्ष या पूरे दुनिया में जो टोटल बारह ज्योतिर्लिंग हैं उनके सही क्रम और उनके बारे में कुछ रहस्यमयी या जरूरी आवश्यक खास जानकारी। अगर आपके जीवन काल में संभव हो सकता है तो एक बार आप बारहों ज्योतिर्लिंग का दर्शन जरूर करो। नहीं बारह तो आप जितने भी भगवान शिव का दर्शन करते हो, सब कुछ करते हो, लेकिन कम से कम इन सभी में से एक ज्योतिर्लिंग का दर्शन अपने जीवन काल में जरूर करो, अगर हिंदू धर्म में आस्था रखते हो और विश्वास रखते हो और महादेव को मानते हो तो, अगर महादेव को मानते हो तो। और फिर देखो आपके ज़िंदगी में कहाँ तक बदलाव आता है। इससे भी अगर नहीं होता है तो आप किसी ज्योतिर्लिंग से जहाँ पे हो वहीं से कुछ कामना करो, मन्नत मांगो और कहो कि अगर मेरी ये इच्छाएं पूरी हुई तो हे महादेव मैं आपके दर्शन के लिए जरूर आऊँगा। और जिस ज्योतिर्लिंग से आप वो इच्छाएं मांगोगे, आपकी वो इच्छा जब पूरी हो जाए तब आप कम से कम उस ज्योतिर्लिंग के पास जरूर जाओ और वहाँ जाकर दर्शन करो। और अभी आप जहाँ पर मैं बैठे हुए हो और मैंने जो आपको बारह ज्योतिर्लिंग दिखाए, उन बारह के बारह ज्योतिर्लिंग को आप वहीं से बैठे-बैठे इस फोटो में ही प्रणाम करो, क्योंकि आज आपको पहली बार सही क्रम में यूट्यूब चैनल पर में या कहीं पर में भी अभी तक आपको पहली बार देखने को सही क्रम में ये ज्योतिर्लिंग मिला है। और इसके बारे में जो बातें मैंने बताई, हो सकता है वो आप पहले से भी कुछ बातें आप जानते हो, लेकिन इसके बारे में जो क्रम जो मैंने बताया ये आप पहले से नहीं जानते होगे, जहाँ तक मुझे उम्मीद है। तो आप इस बारहों ज्योतिर्लिंग को प्रणाम करो एक एक बार और फिर अपने मन की इच्छाएं इनके सामने रखो, और जब आपकी इच्छाएं पूरी हो जाए तो एक बार कम से कम इन बारह में से एक भी ज्योतिर्लिंग का दर्शन करने जरूर जाना। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। अगर आप शिव के भक्त हो तो अगर वाकई कुछ ऐसा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया और आपके लिए बेनिफिशियल रहा तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।